आगामी आईबीपीएस द्वारा आयोजित बैंक प्रोबेशनरी ऑफिसर्स प्रारंभिक परीक्षा हेतु विशेष हल प्रश्न। प्रश्न संख्या एक से सात तक के लिए निर्देश। निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, आठ लोग E F G H I J K और एल एक वर्गाकार टेबल के चारों तरफ़ और प्रत्येक फलक की तरफ़ दो दो बैठे हैं। दो, इनमें से तीन महिलाएँ हैं जो एक दूसरे के साथ नहीं बैठी हैं। तीन, जे, एल और एफ़ के बीच में बैठा है। चार, जी, आई और एफ़ के बीच में बैठा है। पाँच, एच एक महिला सदस्य है जो जे के बाएँ से दूसरी है। छह, एफ़ एक पुरुष सदस्य है जो एक महिला सदस्य ई के विपरीत बैठा है। सात, जे एक महिला सदस्य नहीं है। प्रश्न संख्या एक, निम्नलिखित में से कौन तीन महिला सदस्य हैं? विकल्प ए, ई, एच और जे। विकल्प बी, ई, जी और जे। विकल्प सी, जी, एच और जे। विकल्प डी, कहा नहीं जा सकता है। विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित में से आई के लिए सत्य कौन सा है? विकल्प ए, आई एक पुरुष सदस्य है। विकल्प बी, आई एक महिला सदस्य है। विकल्प सी, आई का जेंडर ज्ञात नहीं किया जा सकता है। विकल्प डी, आई का स्थान निर्धारित नहीं किया जा सकता है। विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए, आई एक पुरुष सदस्य है। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित में से ई और एच के बीच व्यक्ति के विषय में क्या सत्य है? विकल्प ए, एक पुरुष सदस्य है। विकल्प बी, एक महिला सदस्य है। विकल्प सी, ई और एच के बीच बैठा व्यक्ति के है। विकल्प डी, दोनों ए और सी। विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी, दोनों ए और सी। प्रश्न संख्या चार, के और एफ के बीच कितने लोग बैठे हैं? विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी कहा नहीं जा सकता, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी तीन।
प्रश्न संख्या पाँच, एफ़ के ठीक बाएँ निम्नलिखित में से कौन बैठा है? विकल्प ए, जी, विकल्प बी, जे, विकल्प सी, आई, विकल्प डी, कहा नहीं जा सकता है। विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी, जे। प्रश्न संख्या छः, निम्नलिखित में से जे के विषय में सत्य क्या है? विकल्प ए, जे एक पुरुष सदस्य है। विकल्प बी, जे एक महिला सदस्य है। विकल्प सी, जे का जेंडर निर्धारित नहीं किया जा सकता है। विकल्प डी, जे का स्थान निर्धारित नहीं किया जा सकता है। विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए, जे एक पुरुष सदस्य है। प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित में से जी के ठीक बाएँ कौन बैठा है? विकल्प ए, जी, विकल्प बी, एफ, विकल्प सी, आई, विकल्प डी, कहा नहीं जा सकता है। विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी, एफ। प्रश्न संख्या आठ से बारह तक के लिए निर्देश। नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में तीन कथन दिए गए हैं। ज्ञात तथ्यों से अलग होने पर भी आपको दिए गए कथन को सत्य मानना है। दोनों कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और ज्ञात तथ्यों की अवहेलना करते हुए निर्णय कीजिए कि कौन सा निष्कर्ष दिए गए कथनों का तर्कपूर्ण अनुसरण करता है। उत्तर निर्धारण कीजिए कि एक, दो, तीन, चार और पाँच में से कौन सा सही है और अपना उत्तर पत्र पर अंकित कीजिए। प्रश्न संख्या आठ। कथन, कुछ ब्लेड कागज़ हैं, कुछ कागज़ किताबें हैं, कुछ किताबें पेन हैं। निष्कर्ष एक, कुछ पेन कागज़ हैं। दो, कुछ किताबें ब्लेड हैं। तीन, कुछ पेन ब्लेड हैं। विकल्प ए केवल एक अनुसरण करता है। विकल्प बी केवल दो अनुसरण करता है। विकल्प सी केवल तीन अनुसरण करता है। विकल्प डी कोई अनुसरण नहीं करता है। विकल्प ई केवल दो और तीन अनुसरण करते हैं। सही उत्तर है विकल्प डी कोई अनुसरण नहीं करता है। प्रश्न संख्या नौ, कथन, कुछ पेंसिलें मार्बल हैं, सभी मार्बल बसें हैं, कुछ बसें ट्रक हैं। निष्कर्ष एक, कुछ ट्रक पेंसिलें हैं। दो, कुछ बसें पेंसिलें हैं। तीन, कोई ट्रक पेंसिल नहीं है।
विकल्प ए केवल एक अनुसरण करता है। विकल्प बी केवल दो अनुसरण करता है। विकल्प सी या तो केवल एक या तीन और दो अनुसरण करते हैं। विकल्प डी या तो केवल एक या तीन अनुसरण करते हैं। विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी या तो केवल एक या तीन और दो अनुसरण करते हैं। प्रश्न संख्या दस। कथन, कुछ पेड़ जंगल हैं, कुछ जंगल फूल हैं, सभी फूल सड़कें हैं। निष्कर्ष एक, कुछ सड़कें जंगल हैं। दो, कुछ सड़कें पेड़ हैं। तीन, कुछ फूल पेड़ हैं। विकल्प ए केवल एक अनुसरण करता है। विकल्प बी केवल दो अनुसरण करता है। विकल्प सी केवल तीन अनुसरण करता है। विकल्प डी केवल एक और दो अनुसरण करते हैं। विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक अनुसरण करता है। प्रश्न संख्या ग्यारह। कथन, सभी डेस्क टेबल हैं, सभी टेबल कुर्सियाँ हैं, कुछ कुर्सियाँ सोफे हैं। निष्कर्ष एक, कुछ सोफे डेस्क हैं। दो, कुछ कुर्सियाँ डेस्क हैं। तीन, कुछ टेबल डेस्क हैं। विकल्प ए केवल एक और दो अनुसरण करते हैं। विकल्प बी केवल दो और तीन अनुसरण करते हैं। विकल्प सी केवल एक और तीन अनुसरण करते हैं। विकल्प डी सभी अनुसरण करते हैं। विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो और तीन अनुसरण करते हैं। प्रश्न संख्या बारह। कथन, कुछ शहर सुंदर हैं, कुछ सुंदर राज्य हैं, सभी राज्य गणतंत्र हैं। निष्कर्ष एक, कुछ सुंदर गणतंत्र हैं। दो, सभी राज्यों के सुंदर होने की संभावना है। तीन, कुछ राज्य शहर नहीं हैं। चार, कुछ सुंदर शहर हैं। विकल्प ए केवल एक और चार अनुसरण करते हैं। विकल्प बी केवल एक, दो और चार अनुसरण करते हैं। विकल्प सी केवल एक और चार और तीन और चार में से कोई एक अनुसरण करते हैं। विकल्प डी कोई अनुसरण नहीं करता है। विकल्प ई सभी अनुसरण करते हैं। सही उत्तर है विकल्प बी केवल एक, दो और चार अनुसरण करते हैं।
पृष्ठ संख्या एक सौ सड़सठ। प्रश्न संख्या तेरह से अठारह तक के लिए निर्देश। निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। शब्द और संख्या को व्यवस्थित करने वाली एक मशीन को शब्दों और संख्याओं की एक पंक्ति दिए जाने पर वो उसे निर्धारित नियमों के अनुसार प्रत्येक चरण में पुनर्व्यवस्थित करती है। निम्नलिखित इनपुट और पुनर्व्यवस्था चरणों का एक उदाहरण है। Input gone 92 over 46 83 now 33 for. चरण एक 92 gone over 46 83 now for 43। चरण दो 92 83 gone over now for 46 33। चरण तीन 92 83 over gone now for 46 33। चरण चार 92 83 over now gone for 46 33। चरण चार ऊपर दिए गए इनपुट का अंतिम चरण है। उपर्युक्त व्यवस्था में नियमों का अनुसरण किया है। प्रत्येक प्रश्न में दिए गए इनपुट के लिए सही चरण का चुनाव कीजिए। Input 25 women 29 92 88 south toy boy for giving. प्रश्न संख्या तेरह। निम्नलिखित में से चरण एक कौन सा है? विकल्प A 25 women 29 88 south toy boy for giving 92। विकल्प B 92 women 29 88 south toy boy for giving 25। विकल्प C 92 88 women south toy boy for giving 29 25। विकल्प D 25 29 women south toy boy for 92 88 giving. विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प B 92 women 29 88 south toy boy for giving 25।
प्रश्न संख्या चौदह। निम्नलिखित में से चरण दो में कौन सा शब्द या संख्या बाएँ से चौथे स्थान पर है? विकल्प ए, टॉय, विकल्प बी 88, विकल्प सी, साउथ, विकल्प डी, वुमन, विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी, साउथ। प्रश्न संख्या पंद्रह। दी गई व्यवस्था को पूरा करने के लिए कितने चरणों की आवश्यकता है? विकल्प ए आठ, विकल्प बी सात, विकल्प सी छः, विकल्प डी पाँच, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। प्रश्न संख्या सोलह। निम्नलिखित में से चरण चार में बाएँ से आठवें स्थान पर कौन सा शब्द या संख्या है? विकल्प ए ट्वेंटी नाइन, विकल्प बी बॉय, विकल्प सी फॉर, विकल्प डी टॉय, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी बॉय। प्रश्न संख्या सत्रह। निम्नलिखित आउटपुट कौन सा चरण का है? 92, 88, woman, toy, south, boy, for, giving, 29, 25। विकल्प ए फ़र्स्ट, विकल्प बी सेकंड, विकल्प सी थर्ड, विकल्प डी फोर्थ, विकल्प ई कहा नहीं जा सकता है। सही उत्तर है विकल्प ई कहा नहीं जा सकता है। प्रश्न संख्या अठारह। निम्नलिखित में से कौन सा अंतिम चरण है? विकल्प A 92, 88, women, toy, south, giving, boy, for, 29, 25। विकल्प B 92, 88, women, toy, south, giving, for, boy, 29, 25। विकल्प C 92, 88, women, south, toy, giving, for, boy, 29, 15। विकल्प डी ऐसा कोई चरण नहीं है। विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प B 92, 88, women, toy, south, giving, for, boy, 29, 25। प्रश्न संख्या 19 से 23 तक के लिए निर्देश।
निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक स्कूल कार्यक्रम में सात दिनों के लिए सोमवार से शुरू करके रविवार तक अंत करने के लिए सात विषयों को पढ़ाना निर्धारित किया गया है। दो विषयों को शनिवार और रविवार को तथा शेष प्रत्येक पाँच दिनों के लिए एक विषय को निर्धारित किया गया है। निम्नलिखित विषय सात दिनों के लिए नियत हैं। भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान, तर्कशास्त्र, अंग्रेज़ी, सामान्य ज्ञान, कंप्यूटर, गणित और हिंदी पर आवश्यक नहीं है कि ये इसी क्रम में हों। सामान्य ज्ञान को गुरुवार के लिए रखा गया है। जीव विज्ञान और हिंदी को एक ही दिन के लिए रखा गया है। गणित को भौतिक शास्त्र से तीन दिन पहले रखा गया है, अर्थात दो विषयों को गणित और भौतिक शास्त्र के बीच में रखा गया है। गणित को बुधवार के लिए नहीं रखा गया है। कंप्यूटर को जीव विज्ञान के ठीक पहले दिन रखा गया है। रसायन शास्त्र को गणित के ठीक अगले दिन रखा गया है। अंग्रेज़ी को सोमवार के लिए नहीं रखा गया है। प्रश्न संख्या 19 निम्नलिखित में से कौन सा विषय शुक्रवार के लिए निर्धारित किया गया है? विकल्प ए, भौतिक शास्त्र। विकल्प बी, गणित। विकल्प सी, अंग्रेज़ी। विकल्प डी, कंप्यूटर। विकल्प ई, तर्कशास्त्र। सही उत्तर है विकल्प ए, भौतिक शास्त्र। प्रश्न संख्या 20 रविवार के लिए कौन सा विषय निर्धारित किया गया है? विकल्प ए, रसायन शास्त्र। विकल्प बी, गणित। विकल्प सी, भौतिक शास्त्र। विकल्प डी, हिंदी। विकल्प ई, अंग्रेज़ी। सही उत्तर है विकल्प ई, अंग्रेज़ी। प्रश्न संख्या 21 निम्नलिखित में से किस दिन के लिए तर्कशास्त्र को निर्धारित किया गया है? विकल्प ए, शनिवार। विकल्प बी, शुक्रवार। विकल्प सी, बुधवार। विकल्प डी, सोमवार। विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी, सोमवार। प्रश्न संख्या 22 निम्नलिखित में से कौन सा दिन कंप्यूटर के लिए निर्धारित किया गया है? विकल्प ए, सोमवार। विकल्प बी, मंगलवार। विकल्प सी, बुधवार। विकल्प डी, शुक्रवार। विकल्प ई, रविवार। सही उत्तर है विकल्प ई, रविवार।
प्रश्न संख्या तेईस, जैसे सामान्य ज्ञान भौतिक शास्त्र से संबंधित है, वैसे ही गणित किससे संबंधित है? विकल्प ए, तर्कशास्त्र, विकल्प बी, रसायन शास्त्र, विकल्प सी, सामान्य ज्ञान, विकल्प डी, कंप्यूटर, विकल्प ई, जीव विज्ञान। सही उत्तर है विकल्प बी, रसायन शास्त्र। प्रश्न संख्या 24 से 28 तक के लिए निर्देश। दिए गए प्रश्नों में एक प्रश्न है और उसके नीचे तीन कथन संख्या एक, दो और तीन दिए गए हैं। आपको ये निर्णय करना है कि कथन में दी जा रही सामग्री उत्तर देने के लिए पर्याप्त है। सभी कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और ये देखें कि कौन सा योग उत्तर देने के लिए पर्याप्त है। कथनों का एक जोड़ा कम से कम एक कथन के साथ होना चाहिए। आपको उत्तर देने के लिए पर्याप्त है। कथनों को पढ़िए और उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या 24 ए बी सी डी ई और एफ उसकी लंबाई अलग अलग है। इनमें से सबसे लंबा कौन सा है? कथन संख्या एक, बी ए से लंबा है पर ई से छोटा है। कथन संख्या दो, इनमें से सी से छोटे केवल दो ही हैं। कथन संख्या तीन, डी केवल एफ से लंबा है। विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी केवल एक और तीन, विकल्प डी सभी एक, दो और तीन उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। विकल्प ई सभी एक, दो और तीन उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं हैं। सही उत्तर है विकल्प डी सभी एक, दो और तीन उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ अड़सठ। प्रश्न संख्या 25 गांव जे गांव डब्ल्यू से किस दिशा में है? कथन संख्या एक, गांव आर गांव डब्ल्यू के पश्चिम में और गांव टी के उत्तर में है। कथन संख्या दो, गांव जेड गांव जे के पूर्व में और गांव टी के दक्षिण में है। कथन संख्या तीन, गांव एम गांव जे के उत्तर पूर्व में और गांव जेड के उत्तर में है। विकल्प ए केवल तीन, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी सभी एक, दो और तीन प्रश्न का उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। विकल्प डी सभी एक, दो और तीन से भी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया जा सकता है।
विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। प्रश्न संख्या 26 सोमवार से शुरू होने वाले सप्ताह के किस दिन साधना घर पहुँची? कथन संख्या एक, साधना ने बुधवार की छुट्टी ली थी। कथन संख्या दो, अपनी माँ के घर आने के एक दिन बाद साधना चेन्नई गई। कथन संख्या तीन, साधना की माँ साधना के घर न तो सोमवार को आई है और न ही गुरुवार को। विकल्प ए केवल दो और तीन, विकल्प बी केवल एक और तीन, विकल्प सी केवल एक और दो, विकल्प डी सभी एक, दो और तीन प्रश्न का उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। विकल्प ई सभी एक, दो और तीन के होने पर भी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया जा सकता है। सही उत्तर है विकल्प ई सभी एक, दो और तीन के होने पर भी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया जा सकता है। प्रश्न संख्या सत्ताईस। गो को कोड भाषा में कैसे लिखा जाएगा? कथन संख्या एक, नाउ और नेवर अगेन को कोड भाषा में टॉन, का, ना, सा लिखा जाता है। कथन संख्या दो, यू कम अगेन नाउ को कोड भाषा में जा, का, टा, सा लिखा जाता है। कथन संख्या तीन, अगेन, गो, नाउ और नेवर को कोड भाषा में ना, हो, का, सा, टॉर्न लिखा जाता है। विकल्प ए केवल दो और तीन, विकल्प बी केवल एक और तीन, विकल्प सी केवल एक और दो, विकल्प डी सभी एक, दो और तीन प्रश्न का उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। विकल्प ई सभी एक, दो और तीन के होने पर भी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया जा सकता है। सही उत्तर है विकल्प बी केवल एक और तीन। प्रश्न संख्या 28 30 जुलाई 2012 को आदित्य कितने वर्ष का हो गया? कथन संख्या एक, आदित्य अपने भाई प्रवीर से छह वर्ष बड़ा है। कथन संख्या दो, प्रवीर अपनी माँ से उनतीस वर्ष छोटा है। कथन संख्या तीन, आदित्य की माँ ने अपना पचासवां जन्मदिन 15 जून 2012 को मनाया है। विकल्प ए केवल दो और तीन, विकल्प बी केवल एक और तीन, विकल्प सी केवल एक और दो, विकल्प डी सभी एक, दो और तीन प्रश्न का उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। विकल्प ई सभी एक, दो और तीन के होने पर भी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया जा सकता है।
सही उत्तर है विकल्प डी, सभी एक, दो और तीन प्रश्न का उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। प्रश्न संख्या उनतीस से तैंतीस तक के लिए निर्देश। निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए कथनों को सत्य माने। ज्ञात कीजिए कि दिए गए दो निष्कर्षों एक और दो में से कौन सा सत्य है। उत्तर दीजिए। एक, यदि केवल निष्कर्ष एक सत्य है। दो, यदि केवल निष्कर्ष दो सत्य है। तीन, यदि या तो एक या दो सत्य है। चार, यदि ना तो एक ना ही दो सत्य है। पाँच, यदि दोनों एक और दो सत्य हैं। निम्नलिखित कथनों में विभिन्न तत्वों के बीच संबंध दर्शाए गए हैं। इन कथनों के आगे दो निष्कर्ष दिए गए हैं। उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या उनतीस। कथन P is less than equal to F, L is equal to K, N is equal to P, F is greater than equals to L. निष्कर्ष एक, F is equal to K। निष्कर्ष दो, F is greater than K। विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प सी तीन। प्रश्न संख्या तीस। कथन C is greater than equals to G, Q is greater than equals to R, J is greater than equals to C, Q is equals to Z, G is greater than equals to Q. निष्कर्ष एक, G is greater than equals to Z. निष्कर्ष दो, C is greater than equals to R. विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प ई पाँच। प्रश्न संख्या इकतीस। कथन D is greater than C, A is greater than B greater than C, D is greater than E is greater than F. निष्कर्ष एक, E is greater than C। निष्कर्ष दो, F is greater than B। विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प डी चार। प्रश्न संख्या बत्तीस। कथन M is greater than equals to N, K is less than L, N is greater than O, K is greater than M. निष्कर्ष एक, O is less than M। निष्कर्ष दो, O is less than K।
विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प ई पाँच। प्रश्न संख्या तैतीस। कथन z is less than equals to y, x is less than z, y is greater than L, L is greater than equals to z। निष्कर्ष एक, y is greater than equals to L। निष्कर्ष दो, y is greater than x। विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प बी दो। प्रश्न संख्या चौंतीस से पैंतीस तक के लिए निर्देश। निम्नलिखित प्रश्न दी गई वर्णक्रम की श्रृंखला पर आधारित हैं। J Q F M C R S H D K O A T N P V B L G I U F. प्रश्न संख्या चौंतीस। यदि बेस्ट को पी आई सी ओ में कोड कर दिया जाए तो गोल्ड का कोड क्या होगा? विकल्प ए यू टी आई ओ, विकल्प बी बी डी वी एस, विकल्प सी बी डी जी एस, विकल्प डी यू टी वी एस, विकल्प ई बी वी डी एस। सही उत्तर है विकल्प बी बी डी वी एस। प्रश्न संख्या पैंतीस। यदि आर टी एच पी से और एफ एल सी आई से निश्चित प्रकार से संबंधित हो तो इसी आधार पर के वी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? विकल्प ए एच एन, विकल्प बी ओ एल, विकल्प सी ए जी, विकल्प डी ओ बी, विकल्प ई ए एल। सही उत्तर है विकल्प ई ए एल। प्रश्न संख्या 36 से 40 तक के लिए निर्देश। प्रत्येक प्रश्न में दो समीकरण ए और बी दिए गए हैं। दोनों समीकरणों को हल कीजिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, यदि x is greater than y। दो, यदि x is greater than equals to y। तीन, यदि x is less than y। चार, यदि x is less than equals to y।
पाँच, x is equals to y या संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता है। प्रश्न संख्या छत्तीस। समीकरण ए, तीन एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स प्लस चार बराबर ज़ीरो और समीकरण बी, चार वाई स्क्वायर माइनस उन्नीस वाई प्लस बारह बराबर ज़ीरो। विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प सी तीन। उत्तर का हल। हल करने पर x बराबर माइनस दो बटे तीन या माइनस दो, y बराबर तीन बटे चार या चार। प्रश्न संख्या सैंतीस। समीकरण A x square plus x minus बीस बराबर ज़ीरो, समीकरण B y square minus y minus तीस बराबर ज़ीरो। विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प ई पाँच। उत्तर का हल। हल करने पर x बराबर चार माइनस पाँच, y बराबर माइनस चार छः। प्रश्न संख्या अड़तीस। समीकरण A x square minus one बराबर ज़ीरो और समीकरण बी वाई स्क्वायर प्लस चार वाई प्लस तीन बराबर ज़ीरो। विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प बी दो। उत्तर का हल x बराबर प्लस वन माइनस वन तथा y बराबर माइनस वन माइनस थ्री। तुलना करने पर x is greater than equals to y। प्रश्न संख्या उनचालीस। समीकरण ए एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस बारह बराबर ज़ीरो और समीकरण बी वाई स्क्वायर माइनस बारह वाई प्लस बत्तीस बराबर ज़ीरो। विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच। सही उत्तर है विकल्प डी चार। उत्तर का हल x बराबर तीन चार तथा y बराबर चार आठ, तब x is less than equals to y। प्रश्न संख्या चालीस। समीकरण ए एक्स स्क्वायर बराबर सात सौ उनतीस और समीकरण बी y बराबर अंडर रूट सात सौ उनतीस। विकल्प ए एक, विकल्प बी दो, विकल्प सी तीन, विकल्प डी चार, विकल्प ई पाँच।
सही उत्तर है विकल्प डी, चार। उत्तर का हल। हल करने पर x बराबर सत्ताईस माइनस सत्ताईस तथा y बराबर सत्ताईस। तुलना करने पर x is less than equals to y। पृष्ठ संख्या एक सौ उनहत्तर। प्रश्न संख्या इकतालीस से पैंतालीस तक के लिए निर्देश। दी गई संख्या श्रेणी में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? प्रश्न संख्या इकतालीस, एक सौ सत्रह, तीन सौ उनब्बे, पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ तिरानवे, छह सौ सत्ताईस, प्रश्नवाचक चिन्ह। विकल्प ए छह सौ चौवन, विकल्प बी छह सौ चालीस, विकल्प सी छह सौ चौंतीस, विकल्प डी छह सौ तीस, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। उत्तर का हल 117 प्लस दो सौ बहत्तर, तीन सौ उनब्बे, तीन सौ उनब्बे प्लस एक सौ छत्तीस, पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पच्चीस प्लस अड़सठ, पाँच सौ तिरानवे, पाँच सौ तिरानवे प्लस चौंतीस, छः सौ सत्ताईस, छः सौ सत्ताईस प्लस सत्रह, छः सौ चवालीस। प्रश्न संख्या बयालीस, सात, ग्यारह, तेईस, इक्यावन, एक सौ तीन, प्रश्नवाचक चिन्ह। विकल्प ए एक सौ छियासी, विकल्प बी एक सौ अठासी, विकल्प सी एक सौ पिचासी, विकल्प डी एक सौ सतासी, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी एक सौ सतासी। प्रश्न संख्या तैतालीस, अठारह, सत्ताईस, उनचास, चौरासी, एक सौ बत्तीस, प्रश्नवाचक चिन्ह। विकल्प ए एक सौ नब्बे, विकल्प बी एक सौ तिरासी, विकल्प सी एक सौ अस्सी, विकल्प डी एक सौ तिरानवे, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी एक सौ तिरानवे। प्रश्न संख्या चवालीस, तैतीस, तैतालीस, पैंसठ, निन्यानवे, एक सौ पैंतालीस, प्रश्नवाचक चिन्ह। विकल्प ए दो सौ एक, विकल्प बी दो सौ तीन, विकल्प सी दो सौ पाँच, विकल्प डी दो सौ ग्यारह, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी दो सौ तीन। प्रश्न संख्या पैंतालीस, छः सौ पचपन, चार सौ उनचालीस, तीन सौ चौदह, दो सौ पचास, दो सौ तेईस, प्रश्नवाचक चिन्ह। विकल्प ए 205, विकल्प बी 210, विकल्प सी एक सौ पचानवे, विकल्प डी 190, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। उत्तर का हल 655 माइनस छः का क्यूब चार सौ उनचालीस, चार सौ उनचालीस माइनस पाँच का क्यूब तीन सौ चौदह, तीन सौ चौदह माइनस चार का क्यूब दो सौ पचास, दो सौ पचास माइनस तीन का क्यूब दो सौ तेईस, दो सौ तेईस माइनस दो का क्यूब दो सौ पंद्रह। प्रश्न संख्या छियालीस से पचास तक के लिए निर्देश। दिए गए प्रश्नों में तीन कथन दिए गए हैं। आपको यह निर्णय करना है कि किस प्रश्न में उत्तर देने के लिए पर्याप्त डाटा दिया गया है, उसी के अनुसार अपना उत्तर चिन्हित कीजिए। प्रश्न संख्या छियालीस, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है? एक, त्रिभुज का आधार x सेंटीमीटर है। दो, त्रिभुज का लंब y सेंटीमीटर है। तीन, त्रिभुज का कर्ण दो सेंटीमीटर है। विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी केवल दो और तीन, विकल्प डी तीन में से कोई दो, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक और दो। उत्तर का हल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो बी गुणा एच तथा कर्ण बराबर under root B square plus H square. चूँकि दिए गए तीनों कथनों में से किन्हीं दो को मिलाकर हम त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। प्रश्न संख्या सैंतालीस, एक परिवार में छह सदस्यों A B C D E और एफ की औसत आयु क्या है? एक, डी और ई की कुल आयु चौदह वर्ष है। दो, ए बी सी और एफ की औसत आयु पचास वर्ष है। तीन, ए बी डी और ई की औसत आयु चालीस वर्ष है। विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी केवल दो और तीन, विकल्प डी तीन में से कोई दो, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक और दो। उत्तर का हल, एक और दो से हम केवल परिवार की औसत आयु ज्ञात कर सकते हैं। प्रश्न संख्या अड़तालीस, बताइए कि ब्याज की वार्षिक दर क्या है? एक एक साधारण ब्याज की दर पर दस वर्षों में मूलधन दो गुना हो जाता है। दो, रुपए पंद्रह हज़ार की मूल धन राशि पर दो वर्षों में प्राप्त साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में रुपए 150 का अंतर आता है। तीन, आठ वर्षों में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज मूलधन राशि से अधिक है। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी केवल दो और तीन, विकल्प डी केवल एक और तीन, विकल्प ई या तो केवल एक या दो। सही उत्तर है विकल्प ई या तो केवल एक या दो। प्रश्न संख्या उनचास, अभिजीत को अंग्रेज़ी में कितने अंक प्राप्त हुए हैं? एक, अभिजीत को गणित में विज्ञान से 20 अधिक अंक प्राप्त हुए हैं। दो, अभिजीत को अंग्रेज़ी, विज्ञान और गणित में कुल एक सौ अट्ठानवे अंक प्राप्त हुए हैं। तीन, अभिजीत को विज्ञान में अंग्रेज़ी से 12 अंक अधिक प्राप्त हुए हैं। विकल्प ए, तीन में से कोई दो। विकल्प बी, केवल दो और तीन। विकल्प सी, सभी एक, दो और तीन। विकल्प डी, केवल एक और तीन। विकल्प ई, केवल तीन। सही उत्तर है विकल्प सी, सभी एक, दो और तीन। उत्तर का हल। अभिजीत को अंग्रेज़ी में प्राप्त अंक ई, अभिजीत को विज्ञान में प्राप्त अंक एस, अभिजीत को गणित में प्राप्त अंक एम। हमें निम्नलिखित समीकरण मिले। एम बराबर एस प्लस बीस, M plus S plus E बराबर एक सौ अट्ठानवे, एस बराबर ई प्लस बारह। समीकरणों को हल करने के लिए हमें तीनों कथनों की आवश्यकता है। प्रश्न संख्या पचास। बी अकेला काम को कितने दिनों में पूरा करता है? एक, ए और बी दोनों मिलकर काम आठ दिनों में पूरा करते हैं। दो, बी और सी मिलकर काम को दस दिनों में पूरा करते हैं। तीन, ए और सी मिलकर काम को बारह दिनों में पूरा करते हैं। विकल्प ए, तीन में से कोई दो। विकल्प बी, केवल दो और तीन। विकल्प सी, सभी एक, दो और तीन। विकल्प डी, केवल एक और तीन। विकल्प ई, केवल तीन। सही उत्तर है विकल्प सी, सभी एक, दो और तीन।
प्रश्न संख्या इक्यावन से पचपन तक के लिए निर्देश। निम्नलिखित ग्राफ को पढ़ें और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। Candidates applied for bank A and B in the years 2003 to 2008 respectively. Graph का विवरण इस प्रकार है। एक्स अक्ष पर वर्ष और वाई अक्ष पर उम्मीदवारों की संख्या लाखों में दी गई है। वर्ष 2003 के लिए उम्मीदवारों की संख्या बैंक ए में दो लाख, बैंक बी में पाँच लाख। वर्ष 2004 के लिए उम्मीदवारों की संख्या बैंक ए में तीन लाख, बैंक बी में छह लाख। वर्ष 2005 के लिए उम्मीदवारों की संख्या बैंक ए में चार लाख, बैंक बी में पाँच लाख। वर्ष 2006 के लिए उम्मीदवारों की संख्या बैंक ए में पाँच लाख, बैंक बी में आठ लाख। वर्ष 2007 के लिए उम्मीदवारों की संख्या बैंक ए में चार लाख, बैंक बी में पाँच लाख। वर्ष 2008 के लिए उम्मीदवारों की संख्या बैंक ए में सात लाख, बैंक बी में नौ लाख। प्रश्न संख्या इक्यावन। सभी वर्षों को मिलाकर औसतन कितने उम्मीदवारों ने बैंक ए के लिए आवेदन किया था? विकल्प ए चार दशमलव एक लाख, विकल्प बी पाँच लाख, विकल्प सी तीन दशमलव एक लाख, विकल्प डी चार दशमलव पाँच लाख, विकल्प ई तीन दशमलव आठ लाख। सही उत्तर है विकल्प ए चार दशमलव एक लाख। उत्तर का हल औसत संख्या बराबर एक बटे छः गुणा दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस चार प्लस सात लाख बराबर एक बटे छः गुणा पच्चीस लाख बराबर चार दशमलव एक लाख। प्रश्न संख्या बावन। सभी वर्षों को मिलाकर बैंक ए के लिए आवेदन करने वाले कुल उम्मीदवारों की संख्या सभी वर्षों को मिलाकर बैंक बी के लिए आवेदन करने वाले कुल उम्मीदवारों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत लगभग है? विकल्प ए उनासी, विकल्प बी छियासठ, विकल्प सी सत्तर, विकल्प डी पिछहत्तर, विकल्प ई साठ। सही उत्तर है विकल्प बी छियासठ। उत्तर का हल अभिष्ट प्रतिशत बराबर पच्चीस बटे पाँच प्लस छः प्लस पाँच प्लस आठ प्लस पाँच प्लस नौ गुणा सौ बराबर पच्चीस सौ बटे अड़तीस बराबर छियासठ लगभग।
प्रश्न संख्या तिरपन, इनमें से किन वर्षों में दोनों बैंकों में आवेदन करने वाले कुल उम्मीदवारों की संख्या बराबर थी? विकल्प ए 2004, 2005 और 2008, विकल्प बी 2005, 2006 और 2007, विकल्प सी 2004, 2005 और 2007, विकल्प डी 2004, 2006 और 2008, विकल्प ई 2006, 2007 और 2009। सही उत्तर है विकल्प सी 2004, 2005 और 2007। उत्तर का हल 2004, 2005 और 2007 में अलग अलग दोनों बैंकों के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की कुल संख्या 9 लाख है। प्रश्न संख्या चौवन, यदि बैंक बी में आवेदन करने वाले 20 प्रतिशत उम्मीदवार वर्ष 2008 में योग्य घोषित किए गए तो उसी वर्ष अयोग्य घोषित किए जाने वाले उम्मीदवारों की संख्या कितनी थी? विकल्प ए सात दशमलव दो लाख, विकल्प बी बहत्तर हजार, विकल्प सी छः दशमलव चार लाख, विकल्प डी चौंसठ हजार, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए सात दशमलव दो लाख। उत्तर का हल अयोग्य उम्मीदवारों की अभीष्ट संख्या बराबर अस्सी बटे सौ गुणा नौ लाख बराबर सात सौ बीस बटे सौ लाख बराबर सात दशमलव दो लाख। प्रश्न संख्या पचपन, वर्ष 2006 और 2008 में बैंक ए के लिए आवेदन करने वाले कुल उम्मीदवारों की संख्या और वर्ष 2005 और 2008 में बैंक बी में आवेदन करने वाले कुल उम्मीदवारों का क्रमशः अनुपात कितना है? विकल्प ए पाँच अनुपात छः, विकल्प बी छः अनुपात सात, विकल्प सी सात अनुपात आठ, विकल्प डी नौ अनुपात दस, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी छः अनुपात सात। उत्तर का हल अभिष्ट अनुपात बराबर पाँच प्लस सात बटे पाँच प्लस नौ बराबर बारह बटे चौदह बराबर छः बटे सात या छः अनुपात सात। पृष्ठ संख्या एक सौ सत्तर।
प्रश्न संख्या छप्पन से साठ तक के लिए निर्देश। निम्नलिखित जानकारी का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक तालिका दी गई है, जिसका शीर्षक है सभी सात संस्थानों के कुल छात्रों की संख्या। तालिका के दो कॉलम हैं। पहले कॉलम का शीर्षक है वर्ष व दूसरे कॉलम का शीर्षक है संस्थान। संस्थान कॉलम पुनः सात भागों में विभक्त है। संस्थान ए, संस्थान बी, संस्थान सी, संस्थान डी, संस्थान ई, संस्थान एफ और संस्थान जी। तालिका इस प्रकार है। वर्ष 2002 संस्थान ए 750, संस्थान बी 640, सी 680, डी 780, ई 740, एफ 620, जी 650। वर्ष 2003 संस्थान ए 700, बी 600, सी 720, डी 800, ई 720, एफ 580, जी 720। वर्ष 2004 संस्थान ए 800, बी 620, सी 730, डी 820, ई 760, एफ 640, जी 730। वर्ष 2005 संस्थान ए 820, बी 660, सी 670, डी 760, ई 750, एफ 560, जी 750। वर्ष 2006 संस्थान ए 740, बी 760, सी 690, डी 790, ई 780, एफ 650, जी 680। वर्ष 2007 संस्थान ए 720, बी 740, सी 700, डी 810, ई 730, एफ 630, जी 690। वर्ष 2008 संस्थान ए 780, बी 700, सी 660, डी 840, ई 720, एफ 660, जी 740। तालिका समाप्त। प्रश्न संख्या छप्पन। वर्ष 2003 में संस्थान ए, बी और सी के कुल छात्रों और वर्ष 2005 में संस्थान ई, एफ और जी के कुल छात्रों का क्रमशः अनुपात कितना है?
विकल्प ए 103 अनुपात 101, विकल्प बी 101 अनुपात 103, विकल्प सी इक्यावन अनुपात तिरपन, विकल्प डी तिरपन अनुपात सत्तावन, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी 101 अनुपात 103। उत्तर का हल अभिष्ट अनुपात बराबर 700 प्लस 600 प्लस 720 बटे 750 प्लस 560 प्लस 750 बराबर 2020 बटे 2060 बराबर 101 अनुपात 103। प्रश्न संख्या सत्तावन। यदि सभी संस्थानों से वर्ष 2002 में कुल 70 प्रतिशत छात्र पास हुए तो इन सभी संस्थानों से वर्ष 2002 में पास होने वाले कुल छात्रों की संख्या ज्ञात कीजिए। विकल्प ए 3402, विकल्प बी 3420, विकल्प सी 3422, विकल्प डी 3382, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए 3402। उत्तर का हल 2002 में सभी संस्थानों के छात्रों की कुल संख्या बराबर 750 प्लस 640 प्लस 680 प्लस 780 प्लस 740 प्लस 620 प्लस 650 बराबर 4860। इसलिए पास होने वाले छात्रों की अभीष्ट संख्या बराबर सत्तर बटे सौ गुणा चार हजार आठ सौ साठ बराबर तीन हजार चार सौ दो। प्रश्न संख्या अट्ठावन। यदि दिए गए वर्षों में संस्थान बी से कुल 60 प्रतिशत छात्र पास हुए हैं तो औसतन कितने छात्र पास हुए लगभग? विकल्प ए 430, विकल्प बी 425, विकल्प सी 390, विकल्प डी तीन सौ पचानवे, विकल्प ई 405। सही उत्तर है विकल्प सी 390। उत्तर का हल संस्थान बी में सभी दिए गए वर्षों के लिए छात्रों की संख्या बराबर 640 प्लस 600 प्लस 620 प्लस 660 प्लस 760 प्लस 740 प्लस 700 बराबर 4720। पास होने वाले छात्रों की कुल संख्या बराबर साठ बटे सौ गुणा चार हजार सात सौ बीस बराबर दो हजार आठ सौ बत्तीस। अतः पास हुए छात्रों की औसत संख्या बराबर एक बटे सात गुणा दो हजार आठ सौ बत्तीस बराबर चार सौ चार दशमलव पाँच सात या चार सौ पाँच लगभग।
प्रश्न संख्या उनसठ। वर्ष 2004 में संस्थान एफ़ के कुल छात्र उसी संस्थान में सभी सात वर्षों के कुल छात्रों का कितना प्रतिशत है? दशमलव के बाद दो अंकों तक उत्तर दीजिए। विकल्प ए चौदह दशमलव दो आठ, विकल्प बी चौदह दशमलव नौ आठ, विकल्प सी बारह दशमलव नौ शून्य, विकल्प डी चौदह दशमलव सात पाँच, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी चौदह दशमलव सात पाँच। उत्तर का हल अभिष्ट प्रतिशत बराबर 640 बटे 620 प्लस 580 प्लस 640 प्लस 560 प्लस 650 प्लस 630 प्लस 660 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 640 बटे 4340 गुणा 100 प्रतिशत बराबर चौदह दशमलव सात पाँच प्रतिशत लगभग। प्रश्न संख्या साठ। वर्ष 2006 और वर्ष 2008 में सभी संस्थानों के कुल छात्रों की संख्या के बीच कितना अंतर है? विकल्प ए 50, विकल्प बी 70, विकल्प सी 10, विकल्प डी 30, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी 10। उत्तर का हल अभिष्ट अंतर बराबर 780 प्लस 700 प्लस 660 प्लस 840 प्लस 720 प्लस 660 प्लस 740 माइनस ब्रैकेट 740 प्लस 760 प्लस 690 प्लस 790 प्लस 780 प्लस 650 प्लस 680 ब्रैकेट बंद बराबर इक्यावन सौ माइनस पाँच हजार नब्बे बराबर दस। प्रश्न संख्या इकसठ। एक पाइप एक टंकी को 40 मिनट में खाली कर सकता है। एक दूसरा पाइप जिसका व्यास पहले वाले पाइप से दोगुना है, वो भी टंकी को खाली करने के लिए उसी टंकी में लगाया गया है। दोनों मिलकर टंकी को कितनी देर में खाली कर सकते हैं? विकल्प ए आठ मिनट, विकल्प बी तेरह मिनट, विकल्प सी तीस मिनट, विकल्प डी अड़तीस मिनट, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए आठ मिनट। उत्तर का हल। यहाँ दूसरे पाइप द्वारा खाली किए गए पानी का आयतन पहले पाइप से चार गुना होगा। पहले पाइप का एक बटे चार समय लगेगा। जब दोनों पाइप एक मिनट बराबर एक बटे आठ में खाली हो जाते हैं तो टैंक का हिस्सा आठ मिनट में खाली हो जाएगा।
प्रश्न संख्या बासठ। ए एक काम का आधा हिस्सा पाँच दिनों में पूरा कर सकता है। बी उसी काम का तीन बटे पाँच हिस्सा नौ दिनों में पूरा कर सकता है और सी उसी काम का दो बटे तीन हिस्सा आठ दिनों में पूरा कर सकता है। तीनों मिलकर कितने दिनों में उसी काम को पूरा कर सकते हैं? विकल्प ए तीन, विकल्प बी पाँच, विकल्प सी चार सही एक बटे दो, विकल्प डी चार, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी चार। उत्तर का हल A plus B plus C का एक दिन का काम बराबर एक बटे दस प्लस एक बटे पंद्रह प्लस एक बटे बारह बराबर एक बटे चार। अतः तीनों मिलकर उसी काम को चार दिनों में पूरा कर सकते हैं। प्रश्न संख्या तिरसठ। यदि तीस वस्तुओं का अंकित मूल्य चालीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है तो छूट का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। विकल्प ए पच्चीस प्रतिशत, विकल्प बी तैतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, विकल्प सी पिछहत्तर प्रतिशत, विकल्प डी बीस प्रतिशत, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए पच्चीस प्रतिशत। उत्तर का हल तीस का अंकित मूल्य बराबर चालीस का विक्रय मूल्य। एमपी अपॉन एसपी बराबर चालीस बटे तीस, इसलिए छूट का प्रतिशत बराबर दस बटे चालीस गुणा सौ बराबर पच्चीस प्रतिशत। प्रश्न संख्या चौसठ। समचतुर्भुज का एक फलक छह दशमलव पाँच सेंटीमीटर का है और उसकी ऊंचाई दस सेंटीमीटर है। यदि इसके एक विकर्ण की लंबाई 26 सेंटीमीटर है तो दूसरे विकर्ण की लंबाई बताइए। विकल्प ए पाँच सेंटीमीटर, विकल्प बी छह दशमलव पाँच सेंटीमीटर, विकल्प सी दस सेंटीमीटर, विकल्प डी छब्बीस सेंटीमीटर, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए पाँच सेंटीमीटर। उत्तर का हल, चूँकि क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो डी वन डी टू बराबर छः दशमलव पाँच गुणा दस, एक बटे दो गुणा छब्बीस गुणा डी टू बराबर पैंसठ, छब्बीस गुणा डी टू बराबर एक सौ तीस, डी टू बराबर पाँच सेंटीमीटर। प्रश्न संख्या पैंसठ। एक कक्षा के तीस लड़कों की आयु का औसत पंद्रह वर्ष है। एक लड़का जिसकी आयु बीस वर्ष है, उसने कक्षा छोड़ दी है, पर उसकी जगह पर दो नए लड़के आए हैं, जिनकी आयु में पाँच वर्षों का अंतर है। यदि अब कक्षा के लड़कों की औसत आयु पंद्रह वर्ष है तो कनिष्ठ अर्थात छोटे नए लड़के की आयु ज्ञात कीजिए। विकल्प ए बीस वर्ष, विकल्प बी पंद्रह वर्ष, विकल्प सी चालीस वर्ष, विकल्प डी आठ वर्ष, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी पंद्रह वर्ष। उत्तर का हल, माना नए लड़के की उम्र बराबर x, तब बड़े लड़के की उम्र बराबर x plus पाँच, इसलिए 450 माइनस बीस प्लस दो एक्स प्लस पाँच बराबर चार सौ पैंसठ, चार सौ पैंतीस प्लस दो एक्स बराबर चार सौ पैंसठ, एक्स बराबर पंद्रह वर्ष। प्रश्न संख्या छियासठ। दो त्रिभुजों का क्षेत्रफल क्रमशः इक्यासी वर्ग सेंटीमीटर और उनचास वर्ग सेंटीमीटर है। उनकी समरूप लंबाई का अनुपात कितना होगा? विकल्प ए नौ अनुपात सात, विकल्प बी सात अनुपात तीन, विकल्प सी तीन अनुपात सात, विकल्प डी इक्यासी अनुपात उनचास, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए नौ अनुपात सात। प्रश्न संख्या सड़सठ। यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात पाँच, ए स्क्वायर अनुपात बी स्क्वायर अनुपात बी सी बराबर ज्ञात कीजिए। विकल्प ए चार अनुपात नौ अनुपात पैंतालीस, विकल्प बी सोलह अनुपात छत्तीस अनुपात पैंतालीस, विकल्प सी सोलह अनुपात छत्तीस अनुपात बीस, विकल्प डी चार अनुपात छत्तीस अनुपात चालीस, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी सोलह अनुपात छत्तीस अनुपात पैंतालीस। उत्तर का हल ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात पाँच, इसलिए ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर आठ अनुपात बारह अनुपात पंद्रह, अतः ए स्क्वायर अनुपात बी स्क्वायर अनुपात बी सी बराबर सोलह अनुपात छत्तीस अनुपात पैंतालीस। प्रश्न संख्या अड़सठ। एक विक्रेता एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 10 प्रतिशत की छूट देने पर भी उसे 20 प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है। यदि वस्तु का अंकित मूल्य रुपये आठ सौ है तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? विकल्प ए रुपये नौ सौ, विकल्प बी रुपये आठ सौ, विकल्प सी रुपये सात सौ, विकल्प डी रुपये छह सौ, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी रुपये छह सौ। उत्तर का हल, अंकित मूल्य का नब्बे प्रतिशत बराबर क्रय मूल्य का 120 प्रतिशत, सात सौ बीस बराबर क्रय मूल्य का 120 प्रतिशत, इसलिए क्रय मूल्य बराबर रुपये छह सौ।
प्रश्न संख्या उनहत्तर। एक ट्रेन प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को आठ सेकंड में पार करती है और दो मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 20 सेकंड में पार करती है। ट्रेन की लंबाई मीटर में बताइए। विकल्प ए 188, विकल्प बी 176, विकल्प सी 170, विकल्प डी छियानवे, विकल्प ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी एक सौ छिहत्तर। उत्तर का हल एस बराबर डी अपॉन आठ, एस बराबर डी प्लस दो सौ चौंसठ बटे बीस, डी प्लस दो सौ चौंसठ बटे बीस बराबर डी बटे आठ, बीस डी बराबर आठ डी प्लस दो हज़ार एक सौ बारह, डी बराबर दो हज़ार एक सौ बारह बटे बारह बराबर एक सौ छिहत्तर। प्रश्न संख्या सत्तर। एक धनराशि पर दो वर्षों के लिए पाँच प्रतिशत की वार्षिक दर से प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में रुपए पंद्रह का अंतर आता है। कुल राशि ज्ञात कीजिए। विकल्प ए, रुपए छः हजार पाँच सौ, विकल्प बी, रुपए पाँच हजार पाँच सौ, विकल्प सी, रुपए छः हजार, विकल्प डी, रुपए सात हजार, विकल्प ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी, रुपए छः हजार। उत्तर का हल अंतर बराबर पी गुणा आर स्क्वायर बटे सौ का स्क्वायर, पंद्रह बराबर पी गुणा पच्चीस बटे सौ गुणा सौ, पी बराबर रुपए छः हजार। Directions for question number seventy one to eighty five. Read the following passage carefully and answer the question given below it. Certain words are given in bold to help you locate them while answering some of the questions. The wake-up call that China represents to India is not limited to its showpiece urban centers or that New Delhi hopes India will experience the benefits that the Olympic Games have brought to Beijing. More pertinent is the comparison of the agricultural sectors of the two countries. Why and how has China managed to outstrip India in agriculture when 25 years ago the two countries were on par on most parameters? Both have traditionally been agrarian economies and over half their populations continue to depend on the land for their livelihood.
Page number 177. With large populations and histories of famine, India and China share concern on issues such as food security. However, while India's agricultural sector is projected to grow by about 2.5% this year, a slide from the previous year's growth, China's has been steadily growing at between 4% and 5% over the last 15 years. The widest divergence between India and China is in the profitable horticultural sector, with the production of fruits and vegetables in China leaping from 60 million tons in 1980 compared to India's 55 million tons at the same time to 450 million tons in 2003, ahead of India's corresponding 135 million tons. China's added advantage lies in the more diversified composition of its agricultural sector with animal husbandry and fisheries, which account for close to 45% of growth compared to 30% for India. According to the latest report by the Economic Advisory Council, the traditional excuses for India's substandard performance in the farm sector are inadequate since India is placed favorably when compared to China in terms of quantity of arable land, average farm size, farm mechanization, etc. The reasons for China having outperformed India are threefold. Technological improvements occurring from research and development. China has over 1000 R&D centers devoted to agriculture. Investment in rural infrastructure and an increasingly liberalized agriculture policy moving away from self-sufficiency to leveraging the competitive advantage with a focus on efficiency as much as equity. Investment in rural infrastructure, roads, storage facilities, marketing facilities are also crucial, but government support in India has mainly been through subsidies, not investment. There has been much debate about subsidies and their utility. The opposing view being that subsidies are against the market reforms and distort the market as well as reduce resource efficiency. In contrast to the 2046 applications for the registration of new plant varieties in China over the past few years, data reveals that despite India having the largest number of agricultural scientists in the world, India's current research track record is abysmal, equivalent to what China achieved in the 1980s.
Far from developing new strains, the number of field crop varieties fell by 50% between 1997 and 2001, despite the fact that there was sharp and sustained increase in funding. One reason is that majority of the budget is eaten up by staff salaries with only 3% being allotted for research. In contrast, most agricultural research centers in China must use central government funding purely for research. Funds relating to salaries and other administrative incidentals must be generated by the centers themselves. The centers and scientists are thus encouraged to engage in joint ventures with private sector companies to form commercial sign-offs from their research. In fact, research staff are now being hired on a contract basis with pay based on performance and salaries raised proportionately for those who perform well. India needs to learn from China's example and adopt a pragmatic approach if it has to meet its targets of the 11th Five-Year Plan. Question number 71. What has been the major area of difference in the development of the agricultural sectors of India and China? Option A. Quantity of arable land in China is far greater than in India. Option B. Food security is not a concern for China as the country is basically self-sufficient. Option C. China has experienced substantial growth in production in allied agricultural activities like horticulture. Option D. India's agricultural sector is too diversified, so it is difficult to channel funds for development. Option E. None. And the correct option is option C. China has experienced substantial growth in production in allied agricultural activities like horticulture. Question number 72. Which of the following is or are in which China has not outdone India? First, development of urban infrastructure. Second, activities allied to agriculture like animal husbandry. Third, successful bids for international sporting events. Option A, none. Option B, only second. Option C, only first. Option D, both first and second. Option E, Both second and third. And the correct option is option A, none. Question number 73. According to the author, which of the following is a legitimate explanation for India's stagnating agricultural sector? First, India diverts funds that should be spent on agricultural research to urban development. Second, reforms are hampered because adequate subsidies are not provided by the government. Third, the procedure for registering new plant varieties is very tedious, so research is limited. Option A, none. Option B, only second. Option C, only first. Option D, both first and second. Option E, both second and third. And the correct option is option A, none. Question number 74. Which of the following is an advantage that India holds over China with respect to the agricultural sector? Option A, lack of diversification of the agricultural sector. Option B, superior technology and farming practices. Option C, greater prevalence of farm mechanization. Option D, provision of fertilizer and power subsidies. Option D, abundant research generated by their scientists. And the correct option is option C, greater prevalence of farm mechanization. Question number 75. Why was there a drop in development of new crop varieties for 5 years from 1997? Option A, government funding for research fell during that period. Option B, funds were diverted during this period to agricultural mechanization. Option C, the private sector was not allowed to fund research. Option D, a large number of agricultural scientists left India for better opportunities abroad during this period. Option E, none. And the correct option is option E, none. Page number 172. Question number 76. What argument has been posed against implementation of subsidies? First, subsidies sacrifice equity for efficiency. Second, subsidies hamper efficient resource utilization. Third, subsidies reduce private sector investment and involvement in agriculture. Option A, both first and second. Option B, only second. Option C, both second and third. Option D, only first. Option E, none. And the correct option is option B, only second.
Question number 77. Which of the following cannot be said about Indian agricultural universities? First, attendance is poor because of the dwindling funds to carry out research. Second, enrollments of students and qualified staff have fallen because of the lack of funds for salaries. Third, allotment for research funding by the government is non-existent. Option A, both first and second. Option B, only second. Option C, both second and third. Option D, only first. Option E, none. And the correct option is option E, none. Question number 78. Which of the following is not responsible for China's successful transformation of its agricultural sector? First, change in philosophy from self-sufficiency to competitiveness and efficiency. Second, greater allocation for subsidies. Third, increased investment in marketing and distribution networks. Option A, both first and second. Option B, only second. Option C, both second and third. Option D, only first. Option E, none. And the correct option is option C, both second and third. Question number 79. Choose the word which is most nearly the same in meaning as the word printed in bold as used in the passage. Pertinent. Option A, intense. Option B, seizable. Option C, practical. Option D, visible. Option E, significant. And the correct option is option C, practical. Explanation of the answer. Pertinent means logical. Question number 80. Choose the word which is opposite in meaning of the word printed in bold as used in the passage, pragmatic. Option A, faithful. Option B, unwilling. Option C, idealistic. Option D, practical. Option E, inexperienced. And the correct option is option E, inexperienced. Explanation of the answer. Pragmatic means dealing with things sensibly and realistically in a way that is based on practical rather than theoretical considerations. Directions for question number 81 to 85.
In each of the following sentences there are two blank spaces. Below each five words pair have been denoted by letters A, B, C, D and E. Find out which pair of words can be filled up in the blanks in the sentence in the same sequence to make the sentences meaningful complete. Question number 81. Research shows that an organization's dash to cater to the customer's changing needs will dash its success. Option A intent realize. Option B ability determine. Option C capacity lead. Option D desire ensure. Option E flexibility acquire. And the correct option is option B ability determine. Question number 82. In many rural areas, hospitals are dash equipped because of the dash of funds from the government. Option A well dearth. Option B faulty lacking. Option C optimally disparity. Option D inadequately scarcity. Option E ill surplus. And the correct option is option B faulty lacking. Question number 83. A company can dash the potential of its employees dash various training programs. Option A emphasize for. Option B exploit from. Option C enhance through. Option D appraise by. Option E identify under. And the correct option is option C enhance through. Question number 84. The objective of the survey is to dash the impact of the rising rupee on a dash engineering sector. Option A attribute profitable. Option B establish tensed. Option C intensity volatile. Option D substantiate reinforced. Option E ascertain thriving. And the correct option is option E ascertain thriving. Question number 85. The country's economic growth has been achieved dash exports and dash large amounts of foreign direct investment. Option A on boosting. Option B despite estimating. Option C mostly soliciting. Option D via attracting. Option E substantial opposing. And the correct option is option D via attracting.
Directions for question number 86 to 90. Which of the phrases A, B, C and D given below should replace the phrases given in bold in the following sentence to make the sentence grammatically meaningful and correct? If the sentence is correct as it is and no correction is required, mark E as the answer. Question number 86. Considering the high demand for flights to Gulf countries, airlines can rise in prices. Bold phrase is can rise in. Option A should rise. Option B could raised. Option C may raise. Option D will raise up. Option E no correction required. And the correct option is option D will raise up. Explanation of the answer. Will raise up fits the sentence appropriately as rise means increase and risen means to increase. Question number 87. Without both issue is clarified, the board has kept all other matters before it pending. Bold phrase is without both issue is. Option A unless both issues are. Option B until each issue were. Option C without the issue being. Option D since both issues. Option E no correction required. And the correct option is option B unless both issues are. Explanation of the answer. Unless both issues are fits the sentence appropriately as the word unless is used in the context of a precondition and means if this condition is not met. Question number 88. The incident has clearly highlighted his knowledge and attentire of detail. Bold phrase is attentire of detail. Option A attentive to detail. Option B attentively on details. Option C attention for detail. Option D attention for detail. Option E no correction required. And the correct option is option C attention for detail. Explanation of the answer. Attention to detail fits the sentence appropriately as it makes the grammatical structure of the sentence correct. Question number 89. The bank's accumulated losses have come up for manageable levels this year. Bold phrase is come up. Option A come to. Option B came into. Option C coming from. Option D came within. Option E no correction required. And the correct option is option A come to.
Explanation of the answer. Come to fits the sentence appropriately as it conveys the proper sense in the sentence. Question number 90. Improving the educational system, which is one of the worst in the world, requires commitment from the country's politicians. Bold phrase is one of the worst in. Option A, among the worst. Option B, one of the worst. Option C, become the worst. Option D, from the worst. Option E, no correction required. And the correct option is option E, no correction required. Page number 173. Directions for question number 91 to 95. Rearrange the following sentences first, second, third, fourth, fifth and sixth into a meaningful paragraph and then answer the questions given below it. First, moreover, salaries in public sector enterprises are not as competitive as those offered by private or foreign corporates. Second, this trend should be a wake-up call for stakeholders to examine why employees are seeking better opportunities with private companies in India and abroad. Third, public sector enterprises have been experiencing severe challenges in attracting, motivating and retaining their key staff. Fourth, having identified these as the reasons employees leave public sector enterprises, it is important to empower stakeholders to find ways to remedy the situation. Fifth, one reason is that young employees lured away by private firms are more willing to undertake professional risks. Sixth, employees in specialist roles especially have become increasingly difficult to retain. Question number 91. Which of the following should be the first sentence after rearrangement? Option A first, option B second, option C third, option D fourth, option E fifth. And the correct option is option C third. Question number 92. Which of the following should be the second sentences after rearrangement? Option A second, option B third, option C fourth, option D fifth, option E sixth. And the correct option is option E sixth. Question number 93. Which of the following should be the third sentence after rearrangement? Option A first, option B second, option C third, option D fourth, option E fifth. And the correct option is option B second.
Question number 94. Which of the following should be the fifth sentence after rearrangement? Option A first, option B second, option C third, option D fourth, option E fifth. And the correct option is option A first. Question number 95. Which of the following should be the last or sixth sentence after rearrangement? Option A first, option B second, option C third, option D fourth, option E fifth. And the correct option is option D fourth. Directions for question number 96 to 100. In the following passage, there are blanks, each of which has been numbered. These numbers are printed below the passage and against each five words have been suggested, one of which fills the blank appropriately. Find out the appropriate word in each case. Traditional bank architecture is based on bank branches. These branches ensure the physical blank 96 of a customer's savings. A customer may go there to deposit and withdraw money. Blank 97. Loans and blank 98 in other financial transactions. In the past two decades, banking architecture has changed. The automated teller machine or ATM has been a gig blank 99 and credit and debit cards have created new financial spaces blank 100. The bank branches has remained the bedrock of the banking system. After all, a person needs a bank account in a branch before he can operate a debit or ATM card. Question number 96. Option A knowledge, option B security, option C presence, option D confidentiality, option E guarantee. And the correct option is option B security. Question number 97. Option A negotiate, option B advance, option C credit, option D disburse, option E sanction. And the correct option is option A negotiate. Question number 98. Option A pursue, option B interact, option C operate, option D enable, option E engage. And the correct option is option E engage. Question number 99. Option A drawback, option B hurdle, option C consequence, option D luxury, option E innovation. And the correct option is option E innovation. Question number 100. Option A despite, option B although, option C even, option D yet, option E until. And the correct option is option D yet.
पृष्ठ संख्या एक सौ चौहत्तर। पृष्ठ संख्या 174 पर इन प्रश्नों के उत्तरों की व्याख्याएँ दी गई हैं, जो कि पूर्व में प्रश्नों के साथ ही दी जा चुकी हैं। पृष्ठ संख्या 175। पृष्ठ संख्या 175 पर भी इन प्रश्नों के उत्तरों की व्याख्याएँ दी गई हैं, जो कि पूर्व में प्रश्नों के साथ ही दी जा चुकी हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ छिहत्तर।